नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है, आप देख रहे हैं Catchy Technical. आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि आप xpresso पोर्टल का अगर यूज़ करते हैं, नहीं करते हैं, तो आप उससे लेने के लिए roinet का सीएसपी लेने के लिए आप बिहार झारखंड के लोगों के लिए हम लोग सीएसपी प्रोवाइड कराते हैं। अगर आपको पास xpresso का पोर्टल लेना चाहते हैं तो हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप यहाँ से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं या हमारे स्क्रीन पे भी आप नंबर देख सकते हैं। बिहार और झारखंड के लोगों के लिए हम लोग roinet का xpresso आईडी देते हैं, तो distributer और रिटेलर दोनों आईडी हम लोग प्रोवाइड करते हैं। तो अगर आप रिटेलर लेना चाहते हैं तो आप हमसे ले सकते हैं। तो चलते हैं अगले वीडियो में बढ़ते हैं और जानते हैं कि आज की इस वीडियो में क्या खास है। आज की इस वीडियो में खास यही है कि आप roinet के पोर्टल के माध्यम से आप किसी का भी आप क्रेडिट कार्ड का जो BILL Payment होता है आप उसको पे कर सकते हैं। तो चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे और देखते हैं कि आप अपने जो xpresso पोर्टल होता है उसके माध्यम से क्रेडिट कार्ड का बिल पे कैसे करते हैं। चलते कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखते हैं।
सबसे पहले हम लोग xpresso का पोर्टल खोल लेंगे। यहाँ पे आपको login xpresso dot roinet dot in लिखने के बाद आईडी और पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे आपको कैप्चा बटन, जो भी आपको कैप्चा दिख रहा है वो यहाँ पे टाइप कर देंगे। जो भी आपका कैप्चा है यहाँ पे टाइप करने के बाद नीचे आपको लॉगिन का बटन दिखेगा, यहाँ पे आपको क्लिक क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सिंपल सा क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया डैशबोर्ड खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपका लॉगिन हो जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे सर्विस का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। सर्विस के ऑप्शन में आप स्क्रॉल करके आप नीचे आएंगे। जैसे ही आप नीचे आएंगे आपके सामने अप्लाई यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे Creadit Card payment आप देख सकते हैं, आपको दिख रहा होगा। अगर नहीं दिख रहा तो इसको हम स्क्रॉल करके बड़ा करके दिखाते हैं। Creadit Card payment का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। इस पर सिंपल से आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा दाहिने साइड में, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको बैंक सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। सबसे पहले देख सकते हैं बैंक सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे सिलेक्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करके बैंक सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका इसमें इतने सारे बैंकों का क्रेडिट कार्ड जो भी आप पेमेंट करना चाहते हैं यहाँ पे इसमें सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपका क्रेडिट कार्ड है। उसके बाद यहाँ पे कार्ड नंबर जो भी आपका है वो यहाँ पे टाइप कर देंगे। जो भी आपका क्रेडिट कार्ड नंबर है यहाँ पे टाइप करने के बाद नीचे आपको एक मोबाइल नंबर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर टाइप कर देना है। यहाँ पे आपको नीचे मोबाइल नंबर टाइप कर देना है। जो भी आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे देना चाहते हैं वो मोबाइल नंबर आप टाइप कर देंगे। उसके बाद कार्ड यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे कार्ड में जो भी कार्ड होल्डर नेम है वहाँ पे टाइप कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सौ रुपये से आप दो लाख तक पैसे जमा कर सकते हैं। तो जो सौ रुपये का हम लोग डाल के टेस्ट करते हैं, सौ रुपये में आपको पच्चीस रुपये का चार्ज कट रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पच्चीस रुपये का आपको पेमेंट करना होगा। उसके बाद नीचे पे का ऑप्शन आएगा, पे पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप पे के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे ट्रांजेक्शन स्लिप आपको देखने को मिल जाएगा इस तरह का। यहाँ से आपका पेमेंट हो चुका है। आप नीचे के ऑप्शन में देखेंगे payment will be update in यहाँ पे बैंक विद इन टू से तीन वर्किंग डेज, वर्किंग डेज नहीं सॉरी वर्किंग आवर है, दो से तीन घंटे में आपको अपडेट हो जाएगा। चार्ज की बात करते हैं हम लोग, यहाँ पे चार्ज के ऑप्शन पे आ जाते हैं। ट्रांजैक्शन अमाउंट अगर आप सौ रुपये से चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये तक आप किसी का भी Creadit Card bill payment करते हैं तो आपको यहाँ पे चार्ज पच्चीस रुपये देने होते हैं और पच्चीस हज़ार पे आपको पचास रुपये चार्ज देने होते हैं। अब कमीशन की बात करते हैं, सीएसपी को क्या कमीशन मिलेगा। सौ रुपये से चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे के BILL Payment पे दस रुपये मिलेंगे, distributer को एक रुपये अस्सी पैसे मिलेंगे और पच्चीस हज़ार के ऊपर पे आपको सीएसपी का कमीशन बीस रुपये मिलेंगे।
मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज तक इतना ही, धन्यवाद।